दोस्तों डेली लाइफ में कभी कभी ये प्रॉब्लम आ ही जाता है कि आप इंटरनेट चलाते रहते हो, उस टाइम पे आपको कोई कॉल कर देता है और आप चाहते हो कि उस टाइम पे कोई कॉल ना करे, या तो आप बीजीएमआई खेलते हो, गेम खेलते हो और उस टाइम पे कोई कॉल करता है तो आप चाहते हो कि आपके फ़ोन में incoming call बंद हो जाए और सिर्फ और सिर्फ आपके मोबाइल में इंटरनेट चले। तो इस video को पूरा अंत तक देखते रहिए। मैं आपको उम्मीद दिलाता हूँ कि इस video को पूरा देखने के बाद में इस video को आप लाइक करके जाओगे, क्योंकि इस video में आपको जो तरीका बताने वाला हूँ उससे आपके फ़ोन में इंटरनेट तो चलेगा, लेकिन आपको कोई कॉल करेगा उस टाइम पर और जो सेटिंग्स मैं आपको बताऊंगा उसको कर देते हो तो आपके फ़ोन में कॉल नहीं आएगा और उस बंदे को switchoff बताएगा। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको कोई कॉल कर देता है और बहुत इंपॉर्टेंट काम करते रहते हो इंटरनेट पे, और वहाँ पे आप नहीं फ़ोन उसका रिसीव कर सकते हो और नहीं काट सकते हो। रिसीव करोगे तो आपको बात करना पड़ेगा और अगर आप उसका फ़ोन कट कर देते हो तो आपको जवाब देना पड़ेगा कि आपने मेरा फ़ोन क्यों कट किया। तो इस सबसे बचना चाहते हो और चलाना चाहते हो अपने मोबाइल में इंटरनेट, सिर्फ और सिर्फ इंटरनेट, तो इस video को लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए और अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में कॉल सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो कॉल सेटिंग्स को ओपन करने के लिए मैं डायलर को ओपन करूंगा और यहाँ पे एक टू डॉट का ऑप्शन है ऊपर में, इस पर मैं क्लिक करके यहाँ से मैं सेटिंग्स में चला जाऊंगा। तो ये जो है मेरा कॉल सेटिंग्स है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो मेरे फ़ोन में यहाँ पे एक कैरियर्स कॉल सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करूँगा और इस पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए call forwarding का ऑप्शन है, इस पर मैं टैप कर दूँगा। अब इस पर मैं जैसे ही टैप किया हूँ तो फ्रेंड्स आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको क्या करना होगा। सबसे पहले उस सिम को सिलेक्ट करना है जिस पर आप अपना फ़ोन switchoff रखना चाहते हो। किसी अगर आपको कोई कॉल करता है तो उस टाइम पे उसको आप switchoff दिखवाना चाहते हो, लेकिन अपने मोबाइल में इंटरनेट चलाना चाहते हो, तो उस सिम को सिलेक्ट कर लीजिए जिस पे आप ये चीज़ करना चाहते हो। तो मान के चलिए सिम वन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे रीडिंग होगा। रीडिंग होने के बाद में यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे ऑलवेज फॉरवर्ड पे क्लिक करना है। ऑलवेज फॉरवर्ड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको एक नंबर टाइप करना है जो नंबर switchoff हो, वो नंबर किसी के भी पास होगा चलेगा, लेकिन वो नंबर switchoff होना चाहिए तभी वो वर्क करेगा, क्योंकि उस टाइम पे अगर आपको कोई कॉल करेगा तो वो नंबर पे फॉरवर्ड कर देगा और वो switchoff switchoff आएगा। तो चलिए यहाँ पे एक switchoff नंबर डाल देता हूँ जो मेरे पास है, और उसके बाद यहाँ पे ऑन पे क्लिक करना है। ऑन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ऑन कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑन पे मैं क्लिक किया हूँ तो अपडेटिंग हो रहा है और कुछ ही सेकेंड में अपडेट हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए वो नंबर switchoff होना चाहिए जो नंबर आप यहाँ पे टाइप कर रहे हो। तो देखिए यहाँ पे कुछ ही सेकंड में अपडेट हो गया है और यहाँ पे ऑलवेज फॉरवर्ड पे यहाँ पे आ गया है और यहाँ पे देख सकते हो नोटिफिकेशन भी शो कर रहा है कि ये फॉरवर्ड कर दिया गया है ऑल कॉल्स। तो आपको बस इतना ही करना है, आपका काम खत्म हो जाएगा और आपको कोई परेशान नहीं करेगा। तो video कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए, video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।